Hello everyone, welcome to electrical dose. दोस्तों बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइज अभी तक हम PGCIL जो FIELD SUPERVISOR का पेपर सॉल्व कर रहे थे उसकी दो वीडियो मैंने दोस्तों अपलोड कर दी है आप सभी लोगों को, फर्स्ट पार्ट की और सेकंड पार्ट की, जिसमें मैंने दोस्तों fifty, twenty five, twenty five questions करके 50 क्वेश्चन को मैंने डिस्कस किया है टेक्निकल के। थर्ड पार्ट ये दोस्तों पूरी तरह से नॉन टेक्निकल है। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने ये रिक्वेस्ट की थी कि सर थर्ड पार्ट भी लाइए, हमें बताइए कि एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस कैसे आए थे, रीजनिंग के क्वेश्चन कैसे आए थे और इंग्लिश के कैसे, कैसे क्वेश्चन आए थे। तो दोस्तों अगर आपने पहली दो वीडियो वॉच नहीं किए तो प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पर FIELD SUPERVISOR PGCIL की एक लिस्ट बनी हुई है जहाँ से आप फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों वॉच कर सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक क्वेश्चन जो लास्ट वीडियो में थोड़ा सा गलत हो गया था उस पर एक बार डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, चलिए मैं एक बार क्वेश्चन नंबर 42 पे आ जाता हूँ। यहाँ पे जो दोस्तों मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया था वहाँ पे we sorry यहाँ पे I is equal to I M sine omega T, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैं ओमेगा की जो वैल्यू है, ओमेगा की वैल्यू होती है टू पाई एफ। तो यहाँ पे दोस्तों हम पाई की वैल्यू मैंने 3.414 रखी थी, ठीक है, जो कि रेडियन में होती है। और चूंकि दोस्तों हम जब साइन की, साइन का इन्वर्स करेंगे तो ये जो वैल्यू दी हुई है, जो साइन इनवर्स 0.9 की वैल्यू दी हुई है वो डिग्री में होती है। तो दोस्तों हम पाई की वैल्यू भी डिग्री में 180 रखेंगे। तो जैसे ही हम पाई की वैल्यू 3.14 ना रखते हुए 180 रखेंगे तो हमें हमारा आंसर मिल जाएगा। तो यही गलत हुआ था, इसी वजह से ये 0.004 आंसर नहीं आ रहा था। तो आप सभी लोग एक बार रिकरेक्ट कर लीजिएगा इसे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं ये इस पेपर का जो एनालिसिस में हम नॉन टेक्निकल पोर्शन करते हैं उसे एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम एनालिसिस करेंगे इंग्लिश के पोर्शन को, जिसमें टोटल 5 क्वेश्चन इंग्लिश के आए हुए हैं। तो चलिए पहले इंग्लिश के पोर्शन पे आते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो पहला क्वेश्चन है वो उस क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है, पोर्शन दिया हुआ है, एक सेंटेंस के 3-4 पोर्शन दे दिए गए हैं, फर्स्ट पोर्शन, सेकंड पोर्शन और थर्ड पोर्शन। तो इन्हीं पोर्शन में हमें बताना है कि कौन सा इस पोर्शन गलत है, ठीक है। और अगर कोई भी पोर्शन गलत नहीं है तो नो एरर करके आप फर्स्ट क्वेश्चन को टिक कर देंगे, फर्स्ट ऑप्शन को टिक कर देंगे। लेकिन पहले हम देखते हैं, पहला दिया हुआ है कि I have thrown many a man down the catacombs and none have ever returned, ठीक है। तो यहाँ पर मेनी अ मैन यूज़ किया हुआ है, मेनी भी प्लूरल है, मैन भी प्लूरल है, तो एक साथ नहीं यूज़ होगा। तो यहाँ पर दोस्तों पहला जो ऑप्शन है, मतलब पहला जो पार्ट है वो गलत है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा।
नेक्स्ट है दोस्तों some part of of a sentence have been jumbled up. मतलब यहाँ पे दोस्तों क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे चार टाइप के जो दिए हुए हैं, पार्ट दिए हुए हैं, मतलब कह सकते हैं कि सेंटेंस के पार्ट दिए हुए हैं। इसको आपको इस वे में कनेक्ट करना है कि एक मीनिंगफुल मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाए। तो ये बहुत ही सिंपल होता है दोस्तों। अगर आप यहाँ पे चारों जो ऑप्शन है आपके उसके अकॉर्डिंग सेट कर लीजिए, क्योंकि अगर आप खुद से सेट करने जाएंगे ऑप्शंस को नहीं चेक करेंगे तो थोड़ा सा आपको लंबा टाइम लग सकता है। आप क्या करिए, जैसे ये क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट दिया हुआ it serves as an, यहाँ पे दिया हुआ आर, तो a excellent first point of contact with such a consequential and weighted concept. तो जब ये आप क्वेश्चन को करेंगे तो एक मीनिंगफुल सेंटेंस आपको मिल जाएगा, तो उस हिसाब से आप इसे रिकरेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे देखिए जो थर्ड है, ceremony in which a crown is placed on the head of a new king और क्वीन। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, पहले भी जब कहानियाँ पढ़ते रहे होंगे बचपन में, तो यहाँ पे बोलते थे कि मतलब देखिए राज्याभिषेक हिंदी में एक वर्ड होता है राज्याभिषेक। जब आपके कभी कोई नया राज्य, किसी भी राज्य में एक नया राजा बनता था तो इनिशियली जब राजा बनता था तो उसका राज्याभिषेक होता था, जिसे हिंदी में दोस्तों राज्याभिषेक कहते थे और इंग्लिश में कोरोनेशन बोलते हैं। तो वही बोला ceremony in which a crown is placed on the head of a new king और क्वीन, तो इसे इंग्लिश में कोरोनेशन बोलते हैं और हिंदी में अगर हम इसे बोले तो दोस्तों इसे बोलते हैं राज्याभिषेक। और बाकी जो वर्ड है उनका भी अगर हम मतलब देखें तो अपेंड का मतलब होता है दोस्तों खत्म कर देना, एफिलिएशन मतलब होता है दोस्तों मुसीबत, पीड़ा, दुख, और कॉन्वोकेशन मतलब दोस्तों होता है जैसे दीक्षांत समारोह जहाँ पे आपको डिग्रियां वगैरह दी जाती है। अगर आपने डिग्री, बीटेक, डिप्लोमा किया होगा तो आपका एक कॉन्वोकेशन होता है लास्ट में, जिसे दीक्षांत समारोह हम बोलते हैं। ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में आते रहते हैं, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान दीजिएगा। कोरोनेशन मतलब होता है दोस्तों कि जब आपका राज्याभिषेक होता है या फिर कोई भी पहले की कहानी अगर पढ़ेंगे तो हिंदी में आपने वर्ड यूज़ किया होगा राज्याभिषेक, तो उसी का इंग्लिश में होता है कोरोनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये एक फ्रेज है, ठीक है, इसका बहुत ज़्यादा मीनिंग नहीं निकल के आ रहा है। Pagans regarded staring staring as dash as parents of well mannered children still do. तो यहाँ पे इसका आंसर इम्प्यूडेंट होगा दोस्तों। इम्प्यूडेंट मतलब दोस्तों होता है, आप कह सकते हैं अविवेकी टाइप का होता है। यहाँ पे अगर इसका मीनिंग हम देखें, अगर इम्प्यूडेंट रखें तो अधार्मिक लोग घूरने को अभी भी अविवेकी मानते हैं, जैसे अच्छे माता पिता के बच्चे अभी भी करते हैं। तो इस टाइप का कुछ मीनिंग निकल के आएगा। अगर हम बात करते हैं दोस्तों अदर जो वर्ड्स दिए हुए हैं, रेस्प्लेंडेंट का मतलब चमकीला होता है, दीप्त होता है, प्रोविडेंट का मतलब दोस्तों यहाँ पर दूरदर्शी या मितव्ययी होता है, और इंडिपेंडेंट का मतलब आप सभी जानते हैं कि स्वतंत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे दिया है कि जो चार वर्ड दिए हुए हैं उसमें करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन है, तो एसेटिक, एसेटिक इसका करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है, तो आप इस चीज़ को जानते होंगे। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं रीजनिंग में। रीजनिंग दोस्तों यहाँ पे ठीक ठाक लेवल की रीजनिंग आई थी, बहुत ज़्यादा ना ईजी थी ना बहुत ज़्यादा टफ थी। यहाँ पे दोस्तों देखिए वाटर इमेज बनानी है, ठीक है।
आप इस इमेज की आपको वाटर इमेज बनानी है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए आप इसी फिगर को अगर आप पलट के इधर नीचे ले आएंगे, जैसे ही आप इसको पलट देंगे, मतलब अगर आपको आगे से आगे से पलटना हो, आगे से पलटना होगा तो आप खुद से देख सकते हैं कि ये जो नुकीला पॉइंट बना हुआ है ये नीचे की ओर बनेगा, ठीक है, ये नीचे की ओर बनेगा और सेकंड पोर्शन में ही रहेगा, तो ये नीचे की ओर बन गया है। और इसी तरह आप देखिए दोस्तों, इसी तरह आप कंपेयर कर सकते हैं, ये चीज़ ऊपर चली जाएगी तो ये चीज़ ऊपर चली गई है, तो इसी तरह आप कंपेयर करके फर्स्ट ऑप्शन को करेक्ट कर सकते हैं। इसे चीज़ आप देखेंगे, पलटेंगे तो खुद ही आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, find the number of square in the given figure. आप ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पे हमें स्क्वायर फाइंड करना है, ना कि रेक्टेंगल फाइंड करना है, ठीक है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होकर रेक्टेंगल फाइंड कर देंगे, स्क्वायर फाइंड करना है। तो देखिए स्क्वायर कौन कौन से हैं यहाँ पे दोस्तों, एक स्क्वायर, दो स्क्वायर, तीन स्क्वायर और चार स्क्वायर, तो ये तो आपको दिख गए हैं, ठीक है। अब बाकी बचे हुए तीन स्क्वायर कहाँ है वो देखना है। देखिए आप देख सकते हैं तीन स्क्वायर, देखिएगा ये पांचवा स्क्वायर, ये छठा स्क्वायर और ये सातवां स्क्वायर, तो टोटल दोस्तों सात स्क्वायर है। होपफुली दोस्तों आपको ये समझ में आएगा, बहुत सारे कैंडिडेट्स ये सब बहुत ईजी चीज़ें हैं तो आता भी होगा। यहाँ पे दोस्तों देखिए, choose a pair similar to the pair given in figure. आपको ये पेयर दिया हुआ है और आपको इसी के सिमिलर पेयर चूज करना है। देखिए यहाँ पे क्या है दोस्तों, यहाँ पे ये जो बना हुआ है गोला टाइप का हेमिस्फेयर, वो ओपन है, मतलब कोई भी रंग नहीं है, कोई भी कलर नहीं है। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखिए, ये जो लाइन बनी हुई है ये ऊपर नीचे है, ठीक है। और जो तीसरी चीज़ है दोस्तों ध्यान देने वाली, कि वो ये है कि ये एक अंदर की तरफ है तो दूसरा बाहर की तरफ है। तो ऐसा कौन कौन से, पहली बात तो ये देखिए गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें एक कलर है एक कलर नहीं है। दूसरा भी गलत हो जाएगा, दूसरा गलत क्यों हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें दोनों तरफ बाहर ही है और दोनों, दोनों तरफ बाहर है, ठीक है। और अब देखते हैं, और दोनों तरफ नीचे ही है क्योंकि इसमें ऊपर नीचे होना चाहिए। अब जो थर्ड है देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि इसमें क्या है दोस्तों कि दोनों कलर है, सेम चीज़ है, दोनों में से एक ऊपर है एक नीचे है और एक अंदर की तरफ है और एक बाहर की तरफ है। तो थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगर आपको दोस्तों कंफ्यूजन है तो एक बार फिर से बैक करके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा जो बातें मैंने बोली है। यहाँ पे दोस्तों ऑड वन चूज करना है, ठीक है। अर्थ, वेनस और सैटर्न यानी शनि, ये सारे ग्रह हैं दोस्तों, और मून जो है एक उपग्रह है, पृथ्वी का एक उपग्रह, तो option number D odd one हो जाएगा, विषम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, what is the sum of all the numbers of the dial of telephone, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, zero plus one plus two करके ऐसे प्लस प्लस करते हैं प्लस नाइन अगर करेंगे आप दोस्तों तो मतलब प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस नौ, ये करेंगे तो आप ऐड करेंगे तो forty two sorry forty five आपका आंसर आ जाएगा। बॉडमास रूल से इसे सॉल्व करना है दोस्तों, तो बॉडमास रूल से अगर इसे आप सॉल्व करेंगे तो नॉर्मली कुछ नहीं करना होगा, one twenty two plus one eighty nine, one twenty two plus eighty nine, चूंकि ब्रैकेट में है इसे हम सॉल्व करते हैं तो थ्री वन वन आ जाएगा, माइनस फाइव फिफ्टी को डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव से तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, सॉरी ट्वेंटी टू आ जाएगा, और यहाँ पे प्लस दिया हुआ है। जब इसे हम सॉल्व करेंगे प्लस प्लस को ऐड करके सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे टू नाइन्टी नाइन हमारा आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा, ठीक है।
अब यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे क्या बताना है कि जो फर्स्ट, जो सेकंड टर्म है वो फर्स्ट टर्म से जिस तरह रिलेट कर रही है उसी तरह जो फोर्थ टर्म होगी वो भी थर्ड टर्म से रिलेट करनी चाहिए। यहाँ पे ह्यूमन का उल्टा मानवता का उल्टा क्रूएल मतलब दुष्टता है और सिमिलर मतलब समानता का उल्टा डिफरेंट मतलब अलग अलग से है। तो इस चीज़ को समझ लीजिएगा, अपोजिट वर्ड्स यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि ये एक छोटी सी आकृति दी गई है, ये छोटी सी ऐसे आकृति बना दी गई है और जो गिवन फिगर है उसमें से चूज करना है कि ये आकृति किसमें है। तो आप ये देख सकते हैं दोस्तों कि ये आकृति हमारी इसमें है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा तो ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये देखिए, आप देख सकते हैं ये चीज़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि इसमें हमें बताना है कि ऑड वन कौन सा है, कि मतलब या find the wrong number from the series. यहाँ पे हमें बताना है कि सीरीज में रॉन्ग नंबर कौन सा है। तो कुछ नहीं करना नॉर्मली दोस्तों, देखिए यहाँ पे टू दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है, सॉरी ट्वेल्व दिया हुआ है और फोर्टी एट दिया हुआ है, टू ट्वेंटी दिया हुआ है, इसके अलावा फोर्टीन फोर्टी दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए आप अगर मल्टीप्लाई टू करेंगे तो फोर आ जाएगा, मल्टीप्लाई थ्री करेंगे तो ट्वेल्व आ जाएगा, मल्टीप्लाई फोर करेंगे तो फोर्टी एट आ जाएगा। मतलब आपको एक एक बढ़ा के मल्टीप्लाई करना है, पहले दो से किया, फिर तीन से किया, फिर चार से किया और यहाँ फिर आप पाँच से करेंगे। लेकिन जब आप पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये पे टू फोर्टी आएगा, आपका टू ट्वेंटी दिया हुआ है। तो इसी वजह से जो ये टू फोर्टी है इस सीरीज जो टू ट्वेंटी है वो आपका रॉन्ग हो जाएगा इस सीरीज में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिए, ये क्यूब का क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं कहूँगा आप सभी लोगों के लिए। यहाँ पे देखिए दोस्तों बोला है how many cubes have three surface painted. एक क्यूब दिया हुआ है और इस क्यूब में ये बताना है कि कितनी सरफेस जो है थ्री सरफेस, मतलब ऐसे कितने क्यूब हैं इस बड़े वाले क्यूब में, चूंकि ये क्यूब भी बड़ा क्यूब भी छोटे छोटे क्यूब से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये बड़ा क्यूब भी छोटे छोटे क्यूब से मिलके बना हुआ है और इस बड़े वाले क्यूब में कितने ऐसे क्यूब्स हैं जो जिनकी तीनों सरफेस पेंटेड है। तो देखिए आपको मैं बताता हूँ कि कितनी सर, देखिए आप इस क्यूब को अगर देखें, ये जहां मैं आपको गोला करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पे जो आर बी, इस गोले के अंदर आर बी जी लिखा हुआ है, ये जो कोने पे क्यूब्स होते हैं दोस्तों वो तीन जगह से पेंटेड होते हैं और जो इसका एक पेंट, एक जो सरफेस होता है वो अंदर की तरफ होता है तो वो पेंटेड ही नहीं होता है। बाकी ये जो तीन दिख रहे हैं वो पेंटेड होते हैं, ठीक है। यानी एक यही सेम यही क्यूब आपको यहाँ पे भी मिलेगा, सेम यही क्यूब आपको किनारे यहाँ भी मिलेगा, सेम यही क्यूब यहाँ भी मिलेगा और नीचे भी आप देख सकते हैं सेम यही क्यूब नीचे इस तरफ मिलेगा, इस तरफ मिलेगा, इस तरफ मिलेगा और एक इस तरफ मिलेगा। मतलब टोटल चार नीचे चार ऊपर, तो टोटल आठ आपको ऐसे क्यूब मिलेंगे जिसे आप कह सकते हैं कि वो थ्री सरफेस उसका पेंटेड है, ठीक है। ये फिक्स्ड होता है किसी भी क्यूब के लिए, फिक्स्ड होता है कि आठ सरफेस ऐसे होते हैं किसी भी क्यूब के जिसके तीन सरफेस पेंटेड होते हैं। अगर हम क्वेश्चन में यही पूछते हैं कि दो सरफेस पेंटेड है, दो सरफेस अगर पेंटेड की बात कर लें तो इसका फार्मूला होता है n minus two multiplied by दो मल्टीप्लाइड बाई ट्वेल्व। ये दो सरफेस पेंट के लिए, ये दो सरफेस पेंटेड के लिए। अगर हम एन की बात करें तो एन क्या है दोस्तों, ये बड़े हुए जो बड़ा क्यूब है उसकी भुजा, जो उसकी भुजा की लंबाई सपोज अगर बड़ी क्यूब की भुजा की लंबाई दस सेंटीमीटर है और छोटे वाले जो क्यूब, छोटे छोटे क्यूब से बड़ा क्यूब बना तो उसकी भुजा की लंबाई अगर दो सेंटीमीटर तो अपॉन दो, यही एन की वैल्यू होती है। तो यहाँ पे एन की वैल्यू फाइव हो जाएगी, ठीक है।
अब मैंने आपको बता दिया दोस्तों थ्री सरफेस के लिए बता दिया, टू सरफेस के लिए बता दिया। अगर हम बात करते हैं दोस्तों वन सरफेस के लिए, तो एक सरफेस के लिए, तो उसे हम बोलते हैं दोस्तों सेंटर्ड क्यूब, यानी केंद्रीय घन। उसका एक सरफेस केवल पेंटेड होता है और इसके लिए फार्मूला होता है दोस्तों एन माइनस टू का whole square multiplied by six. अब कुछ इसमें क्यूब्स ऐसे होते हैं दोस्तों जो जो पेंटेड ही नहीं होते, ठीक है, पेंटेड ही नहीं होते, तो उसके लिए क्या फार्मूला होता है दोस्तों एन माइनस टू के पावर थ्री, ये जिसकी कोई भी सरफेस पेंटेड नहीं होती, एन माइनस टू की पावर क्यूब, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा दोस्तों। चलिए अब बात कर लेते हैं, अब जो नेक्स्ट पोर्शन है वो एप्टीट्यूड का है। काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं दोस्तों एप्टीट्यूड में, आप ध्यान रखिएगा कि ये बहुत ज़्यादा अच्छे ऐसे क्वेश्चन है दोस्तों कि बहुत लेंदी टाइप के क्वेश्चन है, तो इस चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों कि अगर आपके साथ ऐसा होता है कि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लेंदी हो रहा है तो आप क्वेश्चन को स्किप करिए, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, आपको हर क्वेश्चन सॉल्व करके आप सिलेक्शन नहीं ले सकते हो, बहुत लंबे क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, बहुत सारे लोगों को इंग्लिश में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी मैथ और रीजनिंग सॉल्व करते वक्त, अगर आप बोलेंगे तो मैं हिंदी में भी पेपर अपने telegram group पर प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, if A into B is equal to sixteen where A and B are positive integers, how many orders pair of A and B exist, ठीक है। A multiplied by B sixteen इसका है। अब कौन कौन से ऐसे पेयर हम बना दें जिसकी वैल्यू हमें दोस्तों सिक्सटीन के इक्वल मिले, तो देखिए पहला पेयर तो फोर इंटू फोर, ठीक है, दूसरा पेयर दोस्तों हमारा एट एट इंटू टू, तीसरा पेयर हमारा टू इंटू एट, और जो हमारा चौथा पेयर होगा वन इंटू सिक्सटीन, और पांचवा पेयर होगा सिक्सटीन इंटू वन। तो one two three four five, यानी फाइव पेयर ऐसे रहेंगे दोस्तों जहां पे हम मल्टीप्लाई करने पर हम सिक्सटीन प्राप्त कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the perimeter of the wire use to enclose a rectangle is hundred centimetre. देखिए पेरीमीटर का मतलब होता है दोस्तों, आप बोल सकते हैं हिंदी में इसका मतलब मुझे याद नहीं आ रहा है, पेरीमीटर मतलब दोस्तों रेक्टेंगल, जैसे सपोज रेक्टेंगल है, ठीक है, तो ये जो बनाने में सपोज इसका फॉर्मूला होता है टू ब्रैकेट में ए प्लस बी, ये फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है। अगर हम इसी पेरीमीटर का हम स्क्वायर भी बनाएं, इसी पेरीमीटर का स्क्वायर भी बना दे तो सेम, मतलब अगर हम सेम किस, कि, सेम किसी धागे से हम रेक्टेंगल को कवर कर रहे हैं और उतने ही धागे से हमें पेरीमीटर सॉरी स्क्वायर बनाना है, तो यानी हमारा पेरीमीटर सेम है। तो जो स्क्वायर का पेरीमीटर होता है दोस्तों वो फोर ए होता है, four A is equal to hundred, तो A is equal to twenty five. अगर अब हमें मतलब एक भुजा का मतलब एक आर्म का वैल्यू हमें पता चल गई ट्वेंटी फाइव, तो हमें पूछा क्या है, what will be the area of square form using the same piece of wire. तो सेम पीस ऑफ वायर का यूज करके हमें इस एरिया बताना है, तो twenty five multiplied by twenty five is equal to six two five centimetre square. Centimetre square इसलिए लिखते हैं क्योंकि इसकी यूनिट होती है एरिया की। तो होपफुली दोस्तों आप सभी लोग को समझ में आया होगा। यहाँ पे दोस्तों जो थर्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये है कि an amount of money triples itself under compound interest in nine years, मतलब कोई अमाउंट है जो कि तीन गुना हो जाता है नौ साल में। What is the rate of interest per year compound annually, मतलब कंपाउंडेड ईयर है, मतलब आपको अ, बोल सकते हैं कि कंपाउंड इंटरेस्ट को हिंदी में बोले तो कंपाउंड इंटरेस्ट की हिंदी मुझे दोस्तों याद नहीं आ रही है फिलहाल। कंपाउंड सिंपल इंटरेस्ट मतलब साधारण ब्याज होता है, और कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब दोस्तों जहाँ पे एक साल का ब्याज जितने होता है फिर उसके ऊपर लिया जाता है, इस तरह से आप समझ सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर आप बात करते हैं कि इसका फॉर्मूला होता है A is equal to P one plus R बटे सौ का पावर एन। कंपाउंड इंटरेस्ट की हिंदी दोस्तों होती है चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज थोड़ी सी टफ हिंदी होती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, ए की वैल्यू हमें पता है कि तीन गुना हो जाता है तो थ्री पी, ठीक है, और पी हमें पता है पी, ठीक है, वन प्लस आर बटे सौ, और इसका जब आप एन की वैल्यू रखोगे तो नाइन, ठीक है। अब इसी को आप सॉल्व करोगे दोस्तों तो हमें एन की सॉरी हमें आर की वैल्यू जो परसेंटेज की वैल्यू वो थर्टीन परसेंट हो जाएगी। आप इसे सॉल्व करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे दोस्तों मैं एक सजेशन आपको जरूर दूंगा कि आप इस ऐसे क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन में आप जब आप सॉल्यूशन करेंगे तो आप बहुत प्रॉब्लम फेस करेंगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं है जो आपके दस मिनट खाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the cost price of a cloth cloth to a merchant is rupees hundred. कोई एक दुकानदार है दोस्तों, वो कोई भी कपड़ा खरीदता है, ठीक है, कोई दुकानदार है और वो कपड़ा खरीदता है तो उसको हज़ार रुपए में कपड़ा मिलता है, ठीक है। He marks it up by hundred percent, मतलब इस पे जो कीमत लगाता है वो हंड्रेड परसेंट ज़्यादा करके लगाता है। कोई कपड़ा उसने हज़ार रुपए का खरीदा और he marks it up by hundred percent, तो इसकी जो सेलिंग प्राइस है उसने जो स्टिकर चिपकाया होगा वो टू थाउजेंड का चिपकाया होगा, ठीक है, टू थाउजेंड रुपीज़ का इसका स्टिकर चिपकाया होगा। But gives two successive discount of इस, मतलब वो एक हज़ार का कपड़ा खरीद के लगाया, दो हज़ार की एमआरपी उसने चिपका दी। अब कस्टमर कोई आ रहा है तो वो दस परसेंट का सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहा है आपको, दस परसेंट ईच जो दस परसेंट सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहा है। तो what is the what is the effective sale, what is the effective sale, तो वहाँ पे अब वो आप दस परसेंट की दो छूट दे रहा है, क्रमिक छूटें दे रहा है, ठीक है, पहले दस परसेंट दे रहा है, फिर जो अमाउंट बच रहा है दस परसेंट देने फिर उस पर दस परसेंट दे दे रहा है। ऐसा नहीं कि बीस परसेंट एक साथ दे रहा है, ध्यान देखिएगा बीस परसेंट वो एक साथ नहीं दे रहा है, दस दस, ऐसा नहीं बहुत सारे कैंडिडेट सोचेंगे दस परसेंट के दो बार दे रहा है तो बीस परसेंट, वो द, पहले द, दस परसेंट वो पहले दे दे रहा है, दो हज़ार पे, दो हज़ार पे दस परसेंट वो दे दे रहा है, ठीक है, फिर वो जितना अमाउंट होता है फिर उस पर वो दस परसेंट देता है, इसीलिए इसको बोलते हैं सक्सेसिव डिस्काउंट्स या क्रमिक डिस्काउंट या क्रमिक छूट। तो अगर आप ऐसे निकालना चाहें तो निकाल सकते हैं। दूसरी चीज़ आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, दूसरी चीज़ कुछ इस तरह से सॉल्व करते हैं, point nine multiplied by point nine, दस दस परसेंट की छूट है तो एक अगर हम एक अगर हम दस परसेंट निकाल दें तो पॉइंट नाइन ही बचेगा, एक में अगर हम दस परसेंट निकाल दें तो पॉइंट नाइन ही बचेगा, तो मल्टीप्लाइड करेंगे तो पॉइंट एट वन, ठीक है, यानी कि हमें छूट कितनी मिल रही, पॉइंट एट वन, एक से कितना कम है, पॉइंट टू वन, मतलब टोटल इफेक्टिव जो छूट होगी वो इक्कीस परसेंट की होगी, ठीक है। अब जब इक्कीस परसेंट, आप इक्कीस परसेंट निकालेंगे दोस्तों, सॉरी उन्नीस परसेंट की छूट होगी, मैंने यहाँ पे बोल दिया point one, point eight one, तो आप देखेंगे तो वन से माइनस करेंगे तो पॉइंट नाइन, मतलब उन्नीस परसेंट की इफेक्टिव छूट होगी, उन्नीस परसेंट की आपकी इफेक्टिव छूट होगी। और जब आप फाइंड करेंगे दो हज़ार मल्टीप्लाइड बाई उन्नीस अपॉन हंड्रेड, तो ये थ्री एट्टी आ जाएगा, जहाँ आप दो हज़ार में अगर थ्री एट्टी माइनस करेंगे दोस्तों तो आपका सोलह सौ बीस आंसर आ जाएगा, ठीक है। आप समझ गए होंगे, बेसिक चीज़ें मैंने आपको बता दी। सक्सेसिव डिस्काउंट का मतलब होता है पहले दस परसेंट की छूट देना, दस परसेंट की छूट देने के बाद जो वैल्यू आ रही है फिर उस पर भी दस परसेंट छूट दे देना, तो इफेक्टिव वैल्यू हमारी उन्नीस परसेंट हो जाएगी। मैंने आपको बता दिया कि कैसे उन्नीस परसेंट आया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, which among the following is the greatest. तो यहाँ पे दोस्तों तीन डिजिट, फोर डिजिट दी हुई है, जहाँ पे आपको ये बताना है कि इसमें से ग्रेटेस्ट कौन है। मैक्सिमम बंदों ने इसको गलत किया होगा, गल-, गलत कैसे हुआ होगा, लोगों ने वन बाई टू को ही इसका राइट ऑप्शन मान लिया होगा, ठीक है, क्योंकि जीरो पॉइंट फाइव आपको लग रहा होगा सबसे बड़ा है, एटलीस्ट इससे बड़ा है, इससे बड़ा है, तो ये लगा होगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव को अगर हम दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं हमारा आंसर, अ, जो है वन बाई टू ही सही होगा। तो आप जब इसे करेंगे दोस्तों तो आप देख सकते हैं आपका आंसर अप्रॉक्स हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव सिक्स के अप्रॉक्स आएगा, जो कि वन बाई टू से ज़्यादा बड़ा है, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, if x minus two is a factor of x square minus a x plus four is equal to zero, what is the value of a. देखिए अगर x माइनस टू फैक्टर है इस इक्वेशन का x square minus a x plus four plus is equal to zero, तो x minus two is equal to zero, then x is equal to two. अब आप एक्स की वैल्यू टू रखेंगे तो टू का square minus one a multiplied by two plus zero is sorry four is equal to zero, तो यहाँ पे ए की वैल्यू दोस्तों फोर आ जाएगी। आप सॉल्व कर लीजिएगा, बिल्कुल यही आंसर आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एवरेज सैलरी बतानी है पूरे साल की, तो कुछ नहीं करना है, बस ये जो जो टोटल सैलरीज हैं इसको ऐड करना है। टोटल सैलरीज को आप ऐड कर देंगे तो आप करीब आ जाएगा पंद्रह one two three four zero, और बट डिवाइड अगर करेंगे ट्वेल्व से, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, आप देख सकते हैं बारह महीने होंगे भी, तो अगर आप डिवाइड करेंगे तो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये आपको इसका आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का क्वेश्चन आंसर डी होगा, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए एक क्वेश्चन ये थोड़ा सा डाउट बहुत सारे कैंडिडेट्स को रहा होगा इस क्वेश्चन पे, यहाँ पे थोड़ा सा दोस्तों लॉजिक के हिसाब से सॉल्व करना था। देखिए समझिएगा, पहले हम बात कर लेते हैं पवन की। Pawan can do work x in five day. Pawan कोई काम एक्स है, कोई काम की क्वांटिटी एक्स है। पवन, पहले हम लिख लेते हैं, पवन अगर एक्स काम को पाँच दिन में कर रहा है, ठीक है, और फिर वही पवन काम एक्स और वाई को सोलह दिन में करता है, मतलब अगर सिर्फ उसे एक्स काम करना हो तो पाँच दिन लगाता है, लेकिन उसे एक्स और वाई को करना हो तो वो सोलह दिन में करता है। तो यानी पवन जो अगर पवन को सिर्फ वाई वाला काम करना हो, वाई वाला सिर्फ काम करना हो, तो क्या करेंगे, सोलह माइनस पाँच is equal to ग्यारह, ठीक है। मतलब पवन जो है एक्स वाला काम पाँच दिन में करता है और वाई वाला काम अगर सिर्फ उसे वाई वाला काम करना हो तो ग्यारह दिन में कर लेता है। अब यहाँ पे क्या बोला है, if Prakash can do work x in ten days, मतलब प्रकाश की बात करते हैं, प्रकाश जो है वर्क एक्स जो है उसे टेन डेज में करता है, तो कितना वो टाइम लेगा वाई काम को करने में, प्रकाश कितना काम टाइम लेगा वाई वाले काम को करने में। तो देखिए पवन अगर एक्स के काम को पाँच दिन में करता है और प्रकाश दस दिन में करता है, इसका मतलब पवन की इफिशियंसी दुगनी ज़्यादा है, यानी प्रकाश कहने का मतलब है कि प्रकाश दुगना टाइम ले रहा है। तो वाई पवन वाई को ग्यारह दिन में करता है, चूंकि प्रकाश दुगना लेता है तो वाई, वाई का काम करने के लिए प्रकाश बाईस दिन लेगा, ग्यारह दूनी बाईस करके आप सही ऑप्शन चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आप एग्जाम में अगर सॉल्व करने जाओगे तो कम से कम आपका कुछ नहीं तो पाँच मिनट लगने वाला है अगर आप सीजीएल की तैयारी नहीं करते हो तो। टेक्निकल बंदों के लिए बहुत ही टफ क्वेश्चन है। चलिए मैं इसको सॉल्यूशन देता हूँ, थोड़ा सा बेसिक से मैं आपको बताऊंगा, एक बार मैं आपको सॉल्यूशन करके दिखाता हूँ। चलिए एक बार यहाँ पे क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन पहले पढ़ लीजिए। From a vessel containing one litre of pure acid, एक हमारे पास बर्तन है, ध्यान दीजिएगा अभी मैं आपको बताऊंगा भी अच्छे से। एक बर्तन है आपके पास जिसमें से आपके पास वन लीटर का एसिड है, ठीक है। अब उसी बर्तन में से हम hundred M L pure acid was drawn out in each of the beakers A and B. अब हमारे पास एक बर्तन है जिसमें से आपको एक लीटर एसिड है। अब इसी एक लीटर एसिड प्योर एसिड है दोस्तों, हम ऐसे दो बर्तन ए और बी लेते हैं, इसमें हम सौ एम एल इसमें डालते हैं, सौ एम एल इसमें डालते हैं, ये हमारे पास दो बर्तन हो गए, ठीक है। अब आगे क्या पूछा है, the acid in the both the beakers was diluted by water in different portion. अब ए वाला जो बर्तन है इसमें हम कुछ डाइल्यूट करने के लिए इसे कुछ वाटर मिलाते हैं और बी में भी हम कुछ वाटर मिलाते हैं जो कि डिफरेंट होता है, मतलब ए में जो मिलाया गया वाटर की क्वांटिटी अलग है, बी में मिलाया गया वाटर की क्वांटिटी अलग है। After that the contents of A and B were added back to the vessel, मतलब अब इसे पानी दोनों में जब मिला लिए तो इन्हीं दोनों को हम फिर से वापस जो है वेसल में डाल देते हैं, ठीक है। अब जब हम इन दोनों के ए और बी के जो कंटेंट्स हैं उनको पुराना वेसल में डाल दिए तो वेसल्स में जो अब हमारी एसिड की प्योरिटी होगी वो 80% होगी, ठीक है, 80% होगी। तो अब बोला है कि contents of beakers A and B mixed with each other instead of adding into the vessel, मतलब जो कंटेंट्स हमारा ए और बी का है हम वेसल से मिलाने के बजाय एक दूसरे में मिला देते हैं, मतलब एक साथ मिला देते हैं। तो what what would be the concentration acid in the mixture, तो ए और बी का जो मिलाने पे हमें जो एसिड का मिक्सचर है उसमें कंसंट्रेशन कितना होगा, कितना वाटर होगा और कितना एसिड होगा। चलिए इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। गाइस यहाँ पे मैंने एक सेपरेट पेज में इसे सॉल्व किया हुआ, अगर आप चाहेंगे तो इसे मैं प्रोवाइड भी कर दूंगा आपको telegram group पे। telegram group का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। देखिए पहले इनिशियली मैंने क्या किया था, एक हमने एकदम बेहतरीन तरीके से आप समझिएगा, एक वेसल लिया जिसमें वन लीटर का आ, हमने जो भी एसिड था हमारे पास प्योर फॉर्म में उसे डाल दिया, ठीक है। अब hundred M L, hundred M L का एसिड दो जगह हमने ए और बी में डाल दिया, ठीक है। मतलब हमने हंड्रेड एम एल का एक बार एसिड निकाला और हंड्रेड एम एल का एक बार एसिड निकाला, जो कि हमने ए और बी दो बर्तन फिर से लिए उसमें डाल दिए। अब जो लेफ्ट एसिड होगा वेसल में हमारा कितना होगा, one thousand minus hundred plus hundred, मतलब हंड्रेड ए के लिए हंड्रेड बी के लिए निकाल दिया। तो हमारा अगर देखें इस वेसल्स में कितना बचा, तो आठ सौ एम एल का एसिड अब हमारे वेसल में बच गया। अब बोला है कि जो हमने ए और बी बर्तन में सौ सौ एम एल का जो एसिड लिया है उसमें हम पानी मिलाते हैं। पहले में हम एक्स लीटर पानी मिलाते हैं और दूसरे में हम वाई लीटर पानी मिलाते हैं। तो अब हमारा जो एक्स की कंटेंट्स होगा वो हंड्रेड प्लस एक्स हो जाएगा और वाई का जो कंटेंट्स होगा वो हंड्रेड प्लस वाई हो जाएगा, ठीक है, समझ रहे होंगे आप दोस्तों। चलिए अब हम देखिए यहाँ पे मैंने लिखा B X litre water is added in बर्तन A and Y litre water is added in vessel B, तो वाई प्लस हंड्रेड। तो यहाँ पे दोस्तों अब देखिए बोला है कि now contents of A and B again added back to the vessels, मतलब जो अब कंटेंट्स ए और बी का उसे फिर से हम अपने वेसल्स में डाल देते हैं, तो अब एसिड की कंसेंट-, जो कंसंट्रेशन है वो घट के अस्सी परसेंट हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो भाई जो ए और बी है उसमें वाटर भी ऐड किया हुआ है। तो पहले हम देख लेते हैं कि वेसल में कितना, आ, कितना क्वांटिटी होगी। तो पहले जो हंड्रेड एसिड बचा था वो, अब हम ए का है एक्स प्लस हंड्रेड और वाई का है वाई प्लस हंड्रेड, तो फिर से हो जाएगा hundred plus Y plus X plus Y. अब इसमें अस्सी परसेंट एसिड है, तो अस्सी परसेंट एसिड का फाइंड करने में क्या करेंगे, एक हज़ार plus X plus Y multiplied by eighty by hundred और वन थाउजेंड इसका टोटल एसिड होगा। ऐसा क्यों होगा दोस्तों? क्योंकि एसिड की जो क्वांटिटी है वो तो सेम ही होगी। अगर हमने जो टोटल वेसल जो नया बना हुआ है जिसमें पानी भी मिला हुआ उसका अस्सी परसेंट एसिड होगा, प्योर अस्सी परसेंट उसमें एसिड है, तो एसिड की क्वांटिटी तो दोस्तों सेम ही है, वन थाउजेंड ही है, तो उसको हम इक्वल टू वन थाउजेंड करते हैं और जब इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो X plus Y is equal to two fifty आ जाएगा। ठीक है, अब जो क्वेश्चन में चेंज किया वो ये किया है कि हम जो ए और प्लीज बी के ए और बी के कंटेंट्स को वापस हम वेसल में डाल ना डाल के हम ए और बी को आपस में ही मिला देते हैं। तो ए एंड बी वापस अगर हम मिलाते हैं तो इसमें दोस्तों बोला है कि रेशियो बताइए। तो ए और बी में हम पहले ए में हमारे पास सौ एम एल एसिड था और बी में हमारा सौ, सौ एम एल एसिड था, अपॉन सौ प्लस एक्स सौ प्लस वाई, ये टोटल पानी प्लस एसिड दोनों है, वाटर प्लस एसिड दोनों, सौ प्लस एक्स प्लस सौ प्लस वाई। तो इसे जब हम करेंगे तो ये सॉल्व करके X, two hundred upon two hundred plus X plus Y आ जाएगा, जहाँ पे हम एक्स प्लस वाई की वैल्यू टू फिफ्टी रखेंगे और फोर बाई नाइन हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों होपफुली ये सोल्यूशन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इस सोल्यूशन का जो ये पेज है जो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ वो चाहिए तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाइए, telegram group का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ये पेज डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है दोस्तों, 49, 65 एंड 73 आर थ्री नंबर्स। यहाँ पे तीन नंबर दिए हुए हैं, 49, 65 and 73 are three numbers. Which of the following numbers leaves the same remainder, मतलब शेषफल कौन सा ऐसा, which of the following number leaves the same remainder when it divides the above mentioned number, मतलब इन चारों नंबर से डिवाइड अगर हम इन तीनों नंबरों को करें तो सेम रिमाइंडर, सेम शेषफल कैसे बचेगा। तो आपको बस चेक करना, चार से अगर आप डिवाइड करें तो देखिए चार एक कम चार, चार दो आठ, मतलब एक शेषफल बच रहा है। अगर हम फोर्टी नाइन को हम डिवाइड करेंगे दोस्तों तो एक शेषफल बचेगा, सिक्सटी फाइव को हम डिवाइड करेंगे तो भी एक शेषफल बचेगा और सेवेंटी थ्री को हम डिवाइड करेंगे तो भी एक शेषफल बचेगा, मतलब चार हमारा जो फोर है हमारा वो राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अप्रॉक्स दोस्तों ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन मिनट्स की वीडियो होने वाली है। तो ये वीडियो आप सभी लोगों को कैसी लगी दोस्तों वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और आप कौन से प्रीवियस ईयर पेपर पे एनालिसिस चाहते हैं उसे भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, हम आप सभी लोगों के लिए वो एनालिसिस लाएंगे। वीडियो कैसी लगी दोस्तों ये जरूर लगेगा, कोई कमी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। पसंद आने पर इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें ताकि हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता रहे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही। Thanks for watching this video, see you next time.